हेलो दोस्तों, good morning to all of you. So friends, CTET जनवरी 2024 परीक्षा की तैयारी कर रहे सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा। परीक्षा तिथि को लेकर जो यहाँ पर संशय बना हुआ था कि आगे बढ़ेगी या उसी डेट को होगी, उसको लेकर यहाँ पर दोस्तों सारी चीज़ें कंफर्म हो चुकी हैं और इसको लेकर साथ साथ एडमिट कार्ड को लेकर भी कुछ बड़ी जानकारी आपको देने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। अगर आप CTET एग्जाम के लिए ऑथेंटिक न्यूज़ चाहते हैं, घर बैठे अपडेटेड रहना चाहते हैं, इसके साथ साथ अगर आप CTET एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो, प्रैक्टिस सेट करना चाहते हो, तो एक बार हमारे इस चैनल पर जाकर देखना। डेली शाम सात बजे लाइव प्रैक्टिस सेट होता है, एक से लेकर डेढ़ सौ क्वेश्चन तक लाइव मॉक टेस्ट कराते हैं। आप लोग फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। बस करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लो, आपको क्लास का NOTIFICATION मिलने लगेगा। खबर में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, तैयारी के लिए एक और अच्छी चीज़ आपको बताऊंगा। अगर आप पहली अटेम्प्ट में ही परीक्षा को पास करना चाहते हो या आपका दूसरा तीसरा अटेम्प्ट में परीक्षा निकल नहीं रहा है, तो भैया आपको तरीका बदलना चाहिए पढ़ाई करने का, ठीक है। अगर आप मार्केट में अवेलेबल बुक्स लेकर आए हो या फिर आप केवल प्रीवियस क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके सोच रहे हो परीक्षा पास कर लेंगे, तो अब ये पॉसिबल नहीं है कि प्रीवियस पेपर सॉल्व कर लो और किताब से थ्योरी पढ़ लो, नहीं समझ में आता। किताब में जो कठिन शब्दों का प्रयोग किया गया है और थ्योरी बहुत लेंदी किया गया है, बच्चों को याद करने में दिक्कत हो रही है। इसके साथ साथ बच्चे किताब से सिलेबस ही नहीं कंप्लीट कर पाएंगे परीक्षा तक, ठीक है। और अगर आपको परीक्षा पास करना है तो सिलेबस कंप्लीट करने के साथ साथ परीक्षा से पहले आपको पूरा का पूरा सिलेबस दोहराना होगा, रिवीजन करना होगा, वही बच्चे अच्छा अंक लेकर आते हैं, ठीक है। उसके लिए नोट्स हेल्प करता है। अब बच्चे कुछ नोट्स बना नहीं पाते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे बनाएं। टाइम भी बहुत लगता है नोट्स बनाने में, क्योंकि एक बार पूरा पढ़ना होता है फिर नोट्स बनाते रहना होता है साथ साथ में, तो ऐसे में समय निकल जाता है। तो हमारे द्वारा CTET exam 2024 के लिए बेस्ट टीचर और बेस्ट एक्सपर्ट के द्वारा यहाँ पर आपके हर एक सब्जेक्ट, हर पेपर का नोट्स तैयार किया कर दिया गया है। अगर आप पेपर वन का नोट्स लेना चाहते हो तो पेपर वन का भी नोट्स अवेलेबल है, पेपर टू का लेना चाहते हो तो पेपर टू का भी अवेलेबल है। और हमारे नोट्स में खासियत क्या है कि आपको इसमें थ्योरी पर बहुत फोकस किया गया है, कोई वन लाइनर नोट्स नहीं है, कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सिर्फ नोट्स नहीं है। इसमें आपको हर एक सब्जेक्ट, हर एक टॉपिक का बहुत ही सरल, सरलतम और शॉर्ट फॉर्म में आपको थ्योरी मिल जाएगा, जो याद करने में बहुत आसान है और सरल भाषा का प्रयोग किया गया है। इसके साथ साथ थ्योरी याद करने के लिए एक ट्रिक और यूज किया गया है कि हर एक थ्योरी के साथ साथ में उसी से रिलेटेड इमेज का यूज किया गया है। तो बच्चे जब इमेज देखते हैं और थ्योरी को पढ़ते हैं तो उनकी मेमोरी ज़्यादा बढ़ती है, याद जल्दी हो जाता है और दिमाग में छप जाती है, क्योंकि एक तो आपने थ्योरी पढ़ा, लिखा हुआ पढ़ा और उसके साथ उसी संबंधित आप साथ साथ में चित्र देख रहे हैं, तो आप चित्र भी आपके दिमाग में छप जाता है, तो एग्जाम में बहुत जल्दी याद भी होता है आपको, उस चित्र को भी रहता है आपके दिमाग में। तो ये चीज़ों का टेक्निक का यूज किया गया है। इसके साथ साथ हर एक टॉपिक के उसी उसी टॉपिक के डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट दिए गए हैं और प्रीवियस क्वेश्चन भी डाले गए हैं। तो बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार किया गया इस नोट को। दूसरी खास बात क्या है, आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको नोट्स मिल जाएगा। जैसे पेपर टू में किसी का सोशल साइंस है तो उसको सोशल साइंस के साथ बाकी सब्जेक्ट का नोट्स मिल जाएगा, किसी का साइंस मैथ है तो साइंस मैथ करके आप बाकी सब्जेक्ट ले सकते हैं। इसके साथ पेपर वन में जो लैंग्वेज आपने लिया, जैसे किसी ने संस्कृत लैंग्वेज लिया है, किसी ने इंग्लिश लिया है, किसी ने हिंदी लिया है, आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग मिल जाएगा। पर पेपर कीमत जो है नोट्स की वन नाइनटी नाइन रुपीज़ है, यानी आप चाहे पेपर वन कर लो चाहे पेपर टू कर लो, आपको वन नाइनटी नाइन पे करना पड़ेगा। अगर कोई डीएलएड का स्टूडेंट है जिनको दोनों पेपर का नोट्स लेना है, उनको टू नाइनटी नाइन रुपीज़ पे करके दोनों COMPLETE SYLLABUS का नोट्स मिल जाएगा। लेने के लिए क्या करना है, इस नंबर पे WhatsApp पर मैसेज करना है कि सर मुझे CTET exam का नोट्स चाहिए, कैसे में मिलेगा और कैसे हम आपको पेमेंट करेंगे। तो सारी जानकारी इस नंबर पर आपको WhatsApp पर दी जाएगी और आप सैंपल वगैरह भी देख सकते हैं नोट्स का लेने से पहले WhatsApp पर मैसेज करके। तो एक बार मैसेज कर लो, देख लो भैया कैसा है, कैसे लेना है, कैसे पेमेंट करना है, और एक बार इस नोट्स को पढ़िए, बहुत आसान लगेगा। और हाँ, जिन बच्चे ने इस नोट्स को खरीदा है उसके बाद उसने किताब को हाथ नहीं लगाया, ये गारंटी के साथ, क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा कि किताब से पढ़ना मेरे लिए टाइम वेस्ट करना है, नोट्स में जब मुझे सारी चीजें मिल गई है तो किताब के ऊपर हो। तो नोट्स को परचेज करो, एक्स्ट्रा मार्क्स अगर लेके आने हैं तो इस नंबर पर मैसेज करके ले लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर परीक्षा तिथि को लेकर जो यहाँ पर जानकारी निकल के आ रही है दोस्तों, जो आपकी परीक्षा है, जो आप सभी को पता है CTET की ये अठारहवां संस्करण है, यानी अठारहवीं बार CTET परीक्षा आयोजित की जा, की जाने वाली है। और जो परीक्षा पहले निर्धारित की गई थी 21 जनवरी 2024 दिन रविवार, परीक्षा अपने तय समय पर 21 जनवरी 2024 को ही निर्धारित की गई है और 135 शहरों में के में 20 भाषाओं में ये परीक्षा आयोजित की जाएगी। लेकिन यहाँ पर दोस्तों जानकारी ये मिल रही है कि परीक्षा इक्कीस तो जान इक्कीस को तो आयोजित की ही जाएगी, लेकिन परीक्षा 22 को भी आयोजित की जा सकती है, क्योंकि आवेदकों की संख्या इस बार बहुत अधिक है। ठीक है, करीब करीब 30 लाख छात्रों ने आवेदन किया है। और एक ही देखो, पहले क्या होता था, पहले मैंने आपको बताया है कि जो पहली परीक्षा होती थी वो तीस दिन तक चलती थी, नहीं पच्चीस से तीस दिन तक चलता था जब सीबीटी बेस्ड होता था, यानी कंप्यूटर बेस्ड जब टेस्ट होता था तो थोड़े थोड़े लोगों का डेली होता था पेपर और तीस दिन तक पेपर चलता था, तो आवेदन कितना भी आता था कोई दिक्कत नहीं होती थी। अब क्या कर दिया गया है कि जो परीक्षा है वो एक ही दिन में पूरे देश में आयोजित की जाएगी। जी हाँ, एक ही दिन में पूरे देश में पेपर आयोजित की जाएगी और एक ही दिन CTET के लिए परीक्षा देने तीस लाख छात्र पूरे देश से निकलेंगे परीक्षा देने के लिए एक दूसरे सेंटर में, शहरों में। तो यातायात की भी सुविधा जो हो बाधित हो सकती है, बच्चों को ट्रेन नहीं मिल सकता है, बच्चों को बस नहीं मिल सकती है और ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा जाम रहेगा, बच्चे समय पर पहुंच नहीं सकते हैं। इन चीज़ों को लेकर दोस्तों जो सीबीएसई है वो विचार विमर्श कर रहा है और परीक्षा जो है वो दो से तीन दिन आगे बढ़ाने यानी दो से तीन दिन आयोजित करने की सोच रहा है। लेकिन तीन दिन नहीं, यहाँ पर जानकारी ये मिल रही कि इक्कीस तारीख को तो पेपर आपका कराया ही कराया जाएगा, लेकिन जानकारी ये मिल रही कि बाईस तारीख को भी पेपर आयोजित कराया जाएगा। यानी मान लो तीस लाख बच्चों का है तो पंद्रह लाख बच्चों को इक्कीस तारीख को बुला लिया जाएगा पेपर देने के लिए और पंद्रह लाख बच्चों को लगभग लगभग बाईस तारीख को मौका दिया जाएगा परीक्षा देने के लिए। ठीक है, अब ये आपके लिए फायदा भी है, जिन बच्चों का बाईस तारीख को पड़ेगा पेपर उनको ये फायदा हो जाएगा कि इक्कीस तारीख को जो पेपर होगा उसका पूरा एनालिसिस आपको मिल जाएगा। ठीक है, कि पेपर में क्या आया, कैसे आया, कौन कौन से टैगवर्ड पूछे गए, कौन कौन से चीजें पूछी गई, तो आप उसी पैटर्न पे चीजों को फिर से रिकॉल कर सकते हो एक दिन में। ठीक है, तो अच्छी चीज है। खैर आप बताइएगा कॉमेंट करके कि क्या दो दिन परीक्षा आयोजित करना ठीक रहेगा, आपके लिए फायदा रहेगा, या फिर एक ही दिन परीक्षा आयोजित करा लिया जाए। ठीक है, ये तो यहाँ पर फिक्स हो गया कि जो परीक्षा है वो 21 तारीख को आयोजित होनी ही होनी है, लेकिन जानकारी ये मिली अगर अगर सीबीएसई ने मीटिंग में ये निर्णय ले लिया कि परीक्षा हम दो दिन आयोजित करेंगे तो 21 के 21 को तो होगा, साथ साथ में 22 तारीख को भी परीक्षा होगी। अब किसका 21 को पड़ेगा, किसको 22 को पड़ेगा, ये तो एडमिट कार्ड पर पता चलेगा, ठीक है। एडमिट कार्ड जब जारी होगा तो उसमें आपका डेट और आपका किस पाली में है इस ये रहेगी, ठीक है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर कुछ बच्चों का यहाँ पर जानकारी निकल आ रही है कि जो फॉर्म में है वो कई सारी त्रुटियां हुई हैं, संशोधन आया, संशोधन नहीं किया, संशोधन करने के बाद में उन्होंने सारी गलतियों को सही नहीं किया, तो ऐसे में दोस्तों उनके एडमिट कार्ड में दिक्कतें आ सकती है। एडमिट कार्ड हो सकता है जारी ना हो, और एडमिट कार्ड जारी भी हो जाएगा तो परीक्षा में समस्या हो सकती है, क्योंकि अगर आपने आपने बीए कर रखा है और आपने सोशल साइंस के बजाय साइंस मैथ चूज कर रखा है तो आपको साइंस मैथ ही देना पड़ेगा पेपर में, ठीक है, उसके लिए कोई ऑप्शन नहीं है उसके बाद दोबारा। तो भैया तैयारी अच्छे से करो, परीक्षा में आपके पास मान लो एक महीना मोटा मोटा समय बचा है और अगर आप अभी भी कुछ भी नहीं पढ़े हो तो ये नोट्स रामबाण साबित हो सकता है, ठीक है। कुछ भी नहीं पढ़े हो तब भी ये नोट्स आपको वन प्लस मार्क्स दिलाने के लिए गारंटी देता है, लेकिन नोट्स को अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। लेने के लिए करना क्या है, आपको इस नंबर पे WhatsApp पर मैसेज करना है कि सर मुझे CTET एग्जाम का नोट चाहिए, जिस पेपर का चाहिए वो पेपर बता दो आपको, आपको डिटेल दे दी जाएगी और आपको देखना है नोट्स तो देख भी सकते हैं और उसके बाद परचेज कर सकते हैं दोस्तों। और आपको पढ़ने के लिए बहुत आसानी हो जाएगी, आपके लिए याद करने में बहुत आसानी हो जाएगी और हर चीज़ को आप रिवीजन भी कर सकते हो दोबारा के दोबारा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दिया है। परीक्षा 21 तारीख को 21 तारीख मान के ही चलना है। अब ये डाउट में नहीं रहना कि 21 को नहीं होगा, परीक्षा 21 को होगा, लेकिन बस ये संभावना है कि 22 को भी हो सकती है आयोजित परीक्षा, ठीक है। दो दिन में कंडक्ट कराया जा सकता है क्योंकि अब आवेदन की संख्या बढ़ रही है। कोई एक प्रदेश की ये प्रदेश नहीं, प्रदेश का कोई यूपी टेट नहीं है कि केवल यूपी में होना है, ये केंद्रीय है यानी सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, तो पूरे देश में आयोजित करना होता है। तो इसलिए एक बड़ी चुनौती है तीस लाख बच्चों को एक ही दिन परीक्षा में सम्मिलित कराना, ठीक है। और हर चीज़ों को देखना पड़ता है, केवल सीबीएसई को केवल अपनी परीक्षा की तैयारी ही नहीं करनी है, पूरे देश में यातायात सुविधा, ठीक है, हर चीज़ को बनाए रखना है, ट्रैफिक चीज़ें बनाए रखनी है ताकि किसी बच्चे की परीक्षा न छूटे, ये भी जिम्मेदारी सीबीएसई की, ऐसा नहीं है। और कोई ऐसा वैसा फॉर्म नहीं है, बारह सौ रुपये बच्चों ने दिया है, किसी ने एक हज़ार दिया है, तो बच्चों के लिए समस्या है कि तैयारी किया है, परीक्षा छूटे ना, तो इन चीज़ों को निर्णय लेकर जल्द ही एक कंप्लीट नोटिस जारी किया जाएगा जिसमें कंप्लीट कर दिया, कंफर्म कर दिया जाएगा कि परीक्षा दो दिन होगा या एक दिन। अभी ये कंफर्म नहीं है कि दो दिन होगा, लेकिन ये कंफर्म हो गया कि इक्कीस तारीख को परीक्षा होगी। नोट्स को लेने के लिए इस नंबर पे WhatsApp पर मैसेज कर सकते हैं, नोट्स ले सकते हैं, ले सकते हैं। इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले आपकी अपडेट के लिए। Thank you so much.